नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने चैनल Knowledge Tweets पर। तो आइए देखते हैं आज का करंट अफेयर्स। 1 मई अप्रैल 2020 का करंट अफेयर्स हम देख रहे हैं और जो भी इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो हम देखेंगे एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से और डिस्क्रिप्शन भी देखेंगे। जहाँ पे ज़रूरत होगा एक्स्ट्रा पॉइंट जानने की या एक्सप्लेनेशन की, वहाँ पे हम एक्स्ट्रा इन्फॉर्मेशन भी लेंगे। ठीक है, चलिए स्टार्ट करते हैं आज का लेसन। तो सबसे पहला जो न्यूज़ है इसमें ये बोला गया है कि National Council for Science and Technology Communication और Department of Science and Technology जो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया का, ये दोनों ऑर्गेनाइजेशन ने मिलके संचार कम्युनिकेशन कार्यक्रम यस स्टार्ट किया है। ठीक है, और ये जो यस है इसका फुल फॉर्म क्या होता है? इसका फुल फॉर्म होता है year of awareness on science and health. ठीक है, तो ग्रास तो ये जो प्रोग्राम है ये क्या करेगा? ये जो प्रोग्राम है इससे ग्रास रूट लेवल पे रिस्पॉन्स का पता चलेगा कि हेल्थ अवेयरनेस कितना जनरेट हो रहा है। कोविड जो फैला हुआ है, कोविड नाइन्टीन जो फैला हुआ है डिजीज़, इसके बारे में अवेयरनेस क्रिएट करना है और ये कितना पहुंच रहा है, कितना लोग जानकार हो रहे हैं, कितना अवेयर हो रहे हैं, इस कार्यक्रम के द्वारा पता चलेगा। चलिए अब देख लेते हैं नेक्स्ट न्यूज़। दूसरा न्यूज़ ये है कि मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा रोजगार किस राज्य ने दिया? ठीक है, तो ये किस राज्य ने दिया? छत्तीसगढ़ राज्य जो है उसने दिया है मनरेगा के तहत सबसे ज़्यादा रोजगार। और ये कितना है? ये अप्रॉक्सीमेटली 18.52 लैक्स है। इसमें इतने सारे मजदूर जो हैं, 18.52 लैक्स मजदूर अभी काम कर रहे हैं। चलिए अब नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं। गूगल पे इंडिया की सलाहकार नया अपॉइंटमेंट हुआ है। जो अपॉइंटमेंट सेक्शन होता है इंपॉर्टेंट एग्जामिनेशन में पूछे जाते हैं, तो उसमें आप ये, ये पॉइंट नोट करके रख सकते हैं। गूगल पे इंडिया की सलाहकार, नई सलाहकार को अपॉइंट कर दिया गया, अपॉइंटमेंट कर दिया गया है और उनका नाम है शिखा शर्मा। ओके, अब नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं। निक्की एशिया प्राइज़ 2020 है ये। तो यहाँ पे एक तो ये ज़रूरी है जानना निक्की एशिया प्राइज़ होता क्या है। ठीक है, तो निक्की एशिया प्राइज़ जो होता है इसमें ये टेक्नोलॉजी को ही प्रमोट करने के लिए है। क्रिएटिविटी क्रिएटिविटी अगर हम बेटर एशिया के, देखिए यहाँ पे निक्की एशिया प्राइज़ है ना, तो एशिया के बेटर फ्यूचर के लिए कुछ क्रिएटिविटी हम दिखाते हैं या सस्टेनेबल डेवलपमेंट करते हैं, तब ये प्राइज़ उस इंसान को दिया जाता है जो भी सस्टेनेबल डेवलपमेंट को प्रमोट करेगा और क्रिएट करेगा बेटर फ्यूचर एशिया का। एशिया है इसीलिए एशिया का ही, आपको ज़रूरत नहीं है और कुछ यहाँ पे कंटिनेंट का, एशिया में ही ये मिलता है और एशिया में ही अगर क्रिएशन कर रहे हैं तो दिया जाता है। इस साल किसको दिया गया है? इस साल दिया गया है प्रोफेसर टी प्रदीप को। और इन्होंने क्या किया है? इन्होंने नैनो टेक्नोलॉजी के थ्रू वाटर फिल्टर बनाया जिससे वाटर को फ़िल्टर कर सकते हैं। और इसका चार्जेस पता है कितना है? इसका चार्जेस बस टू पैसा पर लीटर है। तो ये बहुत ज़्यादा ही सस्टेनेबल डेवलपमेंट है। दो, एक लीटर पानी को प्यूरीफाई करने के लिए बस दो पैसा लगेगा, तो ये कितना आसान हो जाएगा प्यूरीफाइड वाटर लेने के लिए। तो इसीलिए इनको दिया गया है ये वाला प्राइज़। और भी क्या है कि प्रदीप को, जो प्रोफेसर टी प्रदीप हैं, इनको पहले भी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया की तरफ से पद्मश्री का अवार्ड मिला जा चुका है, मिल, मिला, मिल चुका है। और ये जो निकी एशिया प्राइज़ होता है ना, ये तीन कैटेगरी में दिया जाता है। एक तो साइंस एंड टेक्नोलॉजी में, दूसरा इकोनॉमिक एंड बिजनेस इनोवेशन में, और तीसरा कल्चर एंड कम्युनिटी में। तो इनको जो अवार्ड मिला है ये विज्ञान और प्रौद्योगिकी, मतलब कि साइंस एंड टेक्नोलॉजी में इनको मिला है। चलिए अब नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं, ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन। ये भी ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन किसको दिया गया? तो थंगजम धवाली सिंह जो है इनको दिया गया है ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन। अब ये जो राइजिंग सन है, ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन, ये किस लिए दिया जाता है? जापान के कल्चर को, एनवायरनमेंट को प्रिजर्व करने के लिए, या फिर जापान के ही वेलफेयर अचीवमेंट में अगर कोई हेल्प करता है तो उस इंसान को दिया जाता है ऑर्डर ऑफ राइजिंग सन। इसको स्टार्ट किया गया था एट्टी, इसको स्टार्ट किया गया था 1875 में, जो एम्परर थे मीजी, जापान के ही ये एम्परर थे, इन्होंने ही स्टार्ट किया था। ठीक है, तो ये किसको दिया गया है? थंगजम धवाली सिंह को। इन्होंने क्या किया, भारत में जापान की बेहतर समझ को बढ़ा बढ़ावा दिया है, प्लस जो जापान और इंडिया का रिलेशन होता है इसको सुधार करने में बहुत मदद की है, इसीलिए इनको ये अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं, कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक ने स्टार्ट किया है नया योजना। तो गवर्नमेंट स्कीम और भी कोई जो प्रोमिनेंट इंस्टीट्यूशन होते हैं वो अगर स्कीम्स लॉन्च करते हैं तो वो इंपॉर्टेंट होता है। तो विकास अब है ऋण योजना इन्होंने स्टार्ट किया है कर्नाटक विकास ग्रामीण बैंक ने। इसमें क्या होगा कि जो एमएसएमई जो रहते हैं, एमएसएमई के जो बोरोवर्स रहते हैं उनको ये लोग लोन देंगे, वन लाख का लोन देंगे, जिसमें कोलैटरल सिक्योरिटी नहीं देनी होगी, और ये थर्टी सिक्स मंथ के लिए होगा। तो इसमें क्यों क्यों दिया गया है? क्योंकि कोविड के वजह से बहुत सारे बिजनेस हैम्पर हो रहे हैं और जो भी स्टार्ट किए थे अपना कुछ नया उनको बहुत लॉस हो रहा है। तो इसी चीज़ को प्रमोट करने के लिए डिमोटिवेट ना हो एंटरप्रेन्योर्स या फिर एम एस एम ई के जो बोरोवर्स हैं वो सब नहीं डिमोटिवेट हो, इसीलिए ये ऋण योजना इन्होंने स्टार्ट किया है। नेक्स्ट न्यूज़ हम देख लेते हैं, virtual G twenty digital economy मंत्रियों की शिखर सम्मेलन हुई है और ये डिजिटल डिजिटल ही मोड में हुआ है, वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के थ्रू हुआ है। और अध्यक्षता किसने की? तो इसकी अध्यक्षता की है सऊदी अरब कंट्री ने। नेक्स्ट देख लेते हैं, फीफा, फीफा का नया अभियान स्टार्ट हुआ है, हैशटैग वी विल विन। तो ये भी अवेयरनेस जनरेट करने के लिए ही कोविड नाइन्टीन के लिए ये लॉन्च हुआ है। और फीफा का, फीफा का आप लोगों को ये तो पता ही होगा, फुल फॉर्म पता ही होगा, federation international in football association. ये बना था 1904 21 मई को, और अभी जो फ़िलहाल के इसके प्रेसिडेंट हैं वो है ज्ञानी इन्फेंटियानो, ज्ञानी इन्फेंटियानो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट न्यूज़ देख लेते हैं। जीआई टैग मिला है अभी एमपी के काले चावल को, गोरखपुर के टेराकोटा को, और को और एक मिठाई, मिठाई है कतल, कतलई मिठाई, कोवलपट्टी की कदलई मिठाई, कोवलपट्टी की, ये तमिलनाडु के साउथ, साउथ तमिलनाडु में बनता है ये कोवलपट्टी की कदल मिठाई, कदलई मिठाई, ठीक है। तो इस मिठाई को भी मिला है जीआई टैग। तो हमने अभी तीन इम्पॉर्टेंट, इम्पॉर्टेंट आइटम्स हो गए जिनको टैग मिला है। काले चावल जो कि मध्य प्रदेश को बिलोंग करता है, टेराकोटा जो टॉयज़ होती है वो गोरखपुर वाले टॉयज़ को मिला है जीआई टैग, और कोवलपट्टी की कदलई मिठाई को मिली है, ठीक है। अब लास्ट इंपॉर्टेंट न्यूज़ देख लेते हैं। 1 मई को हम 1 मई को इंटरनेशनल श्रमिक दिवस भी मनाते हैं, इंटरनेशनल लेबर डे भी मनाते हैं, और इसकी शुरुआत हुई थी 1891 में, ठीक है। तो आज के लिए बस इतना ही। होपफुली आपको ये इन्फॉर्मेशन एग्जामिनेशन में काम आएंगे, हेल्प करेंगे। नोट्स अगर आपको चाहिए, ये HANDWRITTEN नोट्स चाहिए तो लिंक हमारे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको टेलीग्राम चैनल का मिल जाएगा, वहाँ से आप ये फ्री ऑफ कॉस्ट कलेक्ट कर सकते हैं और रिवाइज भी कर सकते हैं। आज के लिए बस इतना ही। Thanks for watching.